प्यारे भाई बहनों, आज का वीडियो तन और मन दोनों के लिए बहुत अधिक लाभकारी और प्रेरणादायक होने वाला है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे हाथ जोड़कर नमस्कार करने के बारे में। यद्यपि Sant Nirankari Mission तो पहले से ही ये दोनों काम यानी हाथ जोड़कर नमस्कार करना और चरण स्पर्श करना, इनकी सदा ही प्रेरणा देता रहा है अपने मानने वालों को। निरंकारी महात्मा जब एक दूसरे के सामने पहुंचते हैं तो चरण स्पर्श करने से पहले ही वो मुस्कराकर एक दूसरे को ऐसे हाथ जोड़ करके नमस्कार करते हैं और फिर चरण स्पर्श कर लेते हैं। चरण स्पर्श करने के बारे में तो हम पहले भी कई वीडियो में बात कर चुके हैं। आज जो हम इस तरह से बात करने जा रहे हैं ये नमस्कार हाथ जोड़ करके करने की, तो ये तो हमारी सदियों पुरानी परंपरा है और ये परंपरा बहुत अधिक लाभकारी है और मनोवैज्ञानिक भी है। हाथ जोड़कर नमस्कार जब करते हैं ना, तो नमस्कार जो कर रहा है उसको भी इस तरह से हाथ जोड़ने चाहिए और जो नमस्कार ले रहे हैं उनको भी हाथ जोड़ करके नमस्कार लेनी चाहिए। इस तरह से इसका लाभ दोनों को ही प्राप्त होता है। ये सदियों पुरानी परंपरा, ऋषि मुनियों की बनाई परंपरा, इसका बहुत अधिक लाभ है और Sant Nirankari Mission इसे सदा ही फॉलो करता है। हम भी इसे फॉलो करते हैं और आइए देखते हैं इसके वैज्ञानिक और मनोवैज्ञानिक लाभ क्या हैं। हाथ जोड़कर नमस्कार करते समय तीन मनोवैज्ञानिक चीज तो अपने आप ही हो जाते हैं। आप चाहे आजमा कर देख लीजिए। जब आप हाथ जोड़कर नमस्कार करते हैं तो आप अधिक तेज नहीं बोल सकते, आपको अधिक तेज क्रोध नहीं आ सकता और हाथ जोड़कर आप अधिक तेज दौड़ नहीं सकते। ये तीनों काम तो तुरंत, ये तीनों लाभ तो तुरंत ही मिल जाते हैं। और जब आप हाथ जोड़ करके किसी को नमस्कार करते हैं तो विनम्रता आपके अंदर अपने आप ही आ जाती है। और सामने वाले को क्या होता है, सामने वाले के अंदर आपकी छवि एक अच्छे इंसान की बन जाती है और वो अपने आप ही आपको आशीर्वाद देने के लिए विवश हो जाते हैं और उनका आशीर्वाद आपके जीवन में फलीभूत होता है। और आगे देखिए कि हाथ जोड़कर प्रणाम करने से किस तरह से आध्यात्मिक विकास होता है। हमारे शरीर के आधे हिस्से में नकारात्मक आयन और आधे हिस्से में सकारात्मक आयन होता है। जब हम श्रद्धा से दोनों हाथ जोड़ते हैं तो इड़ा पिघला दोनों मिल जाते हैं और जब श्रद्धा से सर हम झुकाते हैं तो सुषुम्ना का भी संचार वहां पर होने लगता है। इस तरह से तीनों के मिलने पर हमारे शरीर का नकारात्मक आयन धीरे-धीरे कम होता है और सकारात्मक आयन धीरे-धीरे बढ़ती चली जाती है और इस तरह से हमारे अंदर सकारात्मक ऊर्जा धीरे-धीरे वृद्धि को प्राप्त होती चली जाती है। यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जब हम इस तरह से हाथ जोड़कर हृदय से सामने वाले को नमस्कार करते हैं तो फिर हम ना तो उसके अंग को टच करते हैं और ना ही वह हमारे शरीर के किसी अंग को टच करता है। दूसरी तरफ जब हम हाथ बढ़ाकर सामने वाले से हाथ मिलाते हैं तो फिर शरीर से शरीर का स्पर्श होता है, मतलब हाथ से हाथ का स्पर्श होता है। हमारे शरीर में जो ऊर्जा का सकारात्मक मंडल मौजूद है, इन हाथों की पोरों से, उंगलियों के सामने वाले हिस्से से ऊर्जा प्रवाहित होती है। तो हम अपने शरीर की ऊर्जा के मंडल में सामने वाले की ऊर्जा को प्रवेश करने का अवसर प्रदान कर देते हैं। अब सामने वाले के शरीर से कौन सी ऊर्जा निकल रही है, हमें इस बात का बिल्कुल भी पता नहीं होता। बाय the way, अगर उसके शरीर से उस समय नकारात्मक ऊर्जा निकल रही है तो हाथ मिलाते ही उसकी नकारात्मक ऊर्जा हमारे पोरों के माध्यम से, पोर ये होते हैं उंगली के अगले वाले हिस्से, इनके माध्यम से वो हमारे शरीर में प्रवेश करना आरंभ हो जाती है और हमारे शरीर की सकारात्मक ऊर्जा पर वो नकारात्मक प्रभाव डालने का प्रयास करने लगती है। और आप जानते हैं कि आजकल यही तो चल रहा है, आजकल हाथ जोड़कर अभिवादन करने की प्रक्रिया का लगभग क्षय हो चुका है, ये लगभग समाप्त सी हो गई है। हम निरंकारी लोग तो हालांकि यही करते हैं, परंतु आम संसार में आप देखेंगे कि हाथ मिलाने का चलन इस कदर बढ़ गया है, इस कदर बढ़ गया है कि कोई भी व्यक्ति एक दूसरे से हाथ मिला लेता है, चाहे जानकारी का हो चाहे जानकारी का ना हो। तो इस तरह से भारतीय संस्कृति में जो भी परंपरा आपको दिखाई देती है, भारतीय सभ्यता में जो भी परंपराएं आपको दिखाई देती हैं, उनके पीछे कहीं ना कहीं बहुत अधिक गहरे राज छुपे हुए हैं। तो हम हमारे मिशन में तमाम ऐसी परंपराओं का पालन करते हैं जिनसे हमें और सामने वाले को दोनों को लाभ होता है। और इन्हीं में एक परंपरा है हाथ जोड़ करके नमस्कार करना। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके बताइएगा ज़रूर, और अपने सुझाव भी कमेंट के माध्यम से मेरे पास तक पहुंचाने की कृपा किया करें। इन्हीं शब्दों के साथ इजाज़त चाहूँगा। चैनल यदि SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SUBSCRIBE भी जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को SHARE करना बिल्कुल भी मत भूलना। इजाज़त चाहता हूँ इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी को जय हिंद, नमस्कार और प्यार भरी धन निरंकार।